नमस्कार दोस्तों, आजकल हमारे देश की लिबरल लॉबी के काफी अच्छे दिन चल रहे हैं। कुछ दिन पहले hindenburg नाम की एक कंपनी ने, जो अपने आप को एक इन्वेस्टिगेटिव फर्म भी कहती है, उसने हमारे देश के सबसे बड़े उद्योगपति के खिलाफ कुछ पेपर्स रिलीज किए। इन पेपर्स में कुछ ऐसे इल्जाम थे जिसके बाद अफवाहों का, मीडिया ट्रायल का ऐसा सिलसिला चला कि देखते ही देखते हमारे देश के सबसे बड़े उद्योगपति, जो दुनिया के तीसरे सबसे बड़े अमीर व्यक्ति भी थे, लुढ़क कर आज बीसवें पायदान से भी नीचे गिर चुके हैं। सौ बिलियन से ज्यादा उनकी संपत्ति को घाटा पड़ चुका है। तो ऐसे में अगर सबसे ज्यादा इस घटना पर कोई खुश है तो वह हमारे देश की लिबरल लॉबी। अब मान लीजिए भारत और पाकिस्तान का मैच लगा हो, पाकिस्तान के किसी तेज गेंदबाज ने भारत का कोई विकेट गिरा दिया हो और इस पर हमारे ही देश के लोग जश्न मनाने लग जाएं, क्या ये बात समझ में आती है? यही है हमारे देश की लिबरल लॉबी। हर उस बात पर इनको खुशी मिलती है जिसमें देश की साख कुछ कम हो रही हो, जिसमें देश का कुछ नुकसान हो रहा हो। और इस बार तो ना सिर्फ देश की साख कम हुई है, बल्कि हमारे देश के लिबरल्स को एक नया हीरो भी मिल गया है। जी हाँ, इस हीरो का नाम है Nathan नेट एंडरसन। ये वही व्यक्ति है जो hindenburg कंपनी को रन करता है, जिसने इन सारे पेपर्स को पब्लिश किया है। और हमारे देश के लिबरल्स अब इसे फाइनेंशियल एक्टिविस्ट बुला रहे हैं, फाइनेंशियल रेवोल्यूशनरी बुला रहे हैं। तो चलिए इस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं कि क्या ये नेथन नेट एंडरसन वाकई कोई फाइनेंशियल एक्टिविस्ट है, वाकई कोई रेवोल्यूशनरी है या कोई फ्रॉड है। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम ये भी कहना चाहेंगे कि इस वीडियो के माध्यम से हम किसी भी उद्योगपति को कोई क्लीन चिट नहीं देना चाहते हैं। हमारे देश की जांच एजेंसियां सक्षम हैं और अभी तक जितने इल्जाम लगे हैं उनकी जांच हो रही है, और अगर किसी जांच में कोई भी व्यक्ति इसमें दोषी पाया जाता है तो उसे बनती सजा भी मिलनी ही चाहिए। लेकिन एक फॉरेन कंपनी जिसमें लगभग ना के बराबर एम्प्लॉइज हैं, वो हमारे देश के सबसे बड़े उद्योगपति पर अटैक करती है, तो इसका विश्लेषण तो करना बनता ही है। तो चलिए अपने मुद्दे पर वापस आते हुए जानने की कोशिश करते हैं कि कौन है ये Nathan Anderson और क्या काम है इसकी कंपनी hindenburg का। Nathan Anderson एक इजरायली सिटीजन है जो हाल फिलहाल में अपने बताने के मुताबिक अमेरिका में रह रहे हैं और इनकी कंपनी hindenburg एक शॉर्ट सेलिंग का काम करती है, एक शॉर्ट सेलिंग कंपनी है। अब ये शॉर्ट सेलिंग कंपनी क्या होती है, Nathan Anderson को समझने के लिए यह समझना बहुत जरूरी है। शॉर्ट सेलिंग कंपनीज कैसे मुनाफा कमाती हैं, अगर इसके बारे में डिटेल में समझना हो तो एक काफी लंबी वीडियो बन जाएगी। लेकिन अगर शॉर्ट में समझें तो एक आम आदमी share market से शेयर कब खरीदता है? जब उसे लग रहा हो कि आने वाले समय में शेयर्स के प्राइस अप जाएंगे, बढ़ जाएंगे, मार्केट बूम करेगी। लेकिन वहीं एक शॉर्ट सेलिंग कंपनी ठीक इससे उल्टे कॉन्सेप्ट पे काम करती है। एक शॉर्ट सेलिंग कंपनी को तब मुनाफा होता है जब मार्केट क्रैश कर रही हो, कंपनीज डूब रही हो। तो यही काम है Nathan Anderson की कंपनी hindenburg का। वो दुनिया के ऐसी तमाम कंपनीज को टारगेट करते हैं जिनमें कुछ लूप होल्स उनको दिखाई दे रहे हो, उनकी मार्केट्स को क्रैश करते हैं, उनके शेयर वैल्यूज को गिराते हैं और इससे मोटा बेनिफिट, मोटा पैसा वो कमाई करते हैं। तो जिस कंपनी का काम ही मार्केट्स को क्रैश करना हो, कंपनीज को गिराना हो और उससे उसको प्रॉफिट हो रहा हो, ऐसी कंपनी को, ऐसे इंडिविजुअल को एक्टिविस्ट कहना कहां तक सही है? ऐसे इंडिविजुअल को फाइनेंशियल रेवोल्यूशनरी कहना कहां तक जायज है? और यही काम हमारे देश की लिबरल लॉबी आज कर रही है। वो एक फॉरेन में बैठे एक मैनिपुलेटर को हमारे देश में एक्टिविस्ट बना के पेश कर रही है, एक हीरो बनाकर पेश कर रही है। तो अब सबसे बड़ा सवाल तो यह है कि जब Nathan Anderson और उसकी कंपनी hindenburg की क्रेडिबिलिटी इतनी क्वेश्चनेबल है, तो हमारे देश के लिबरल्स उसको हीरो बनाने पर क्यों तुले हुए हैं? उसके द्वारा पब्लिश एक रिपोर्ट पर इतना हो हल्ला क्यों कर रहे हैं, इतनी खुशी क्यों मना रहे हैं? हम इस लिबरल खेमे से यह भी पूछना चाहेंगे कि जब आप एलिगेशन के बेसिस पर, जो अभी प्रूफ तक नहीं हुए हैं, सिर्फ इल्जामों के बेसिस पर जब आप सोशल मीडिया ट्रायल शुरू कर देते हैं हमारे देश के किसी उद्योग का, तो उसका देश को कितना बड़ा नुकसान भोगना पड़ता है, क्या आप इसकी जानकारी रखते हैं? पिछले एक हफ्ते में निफ्टी और सेंसेक्स में इतनी बड़ी गिरावट आई है कि लगभग पांच लाख करोड़ रुपए का नुकसान देखने को मिल रहा है इंडियन इन्वेस्टर्स का। तेईस हजार भारतीय लोग जो Adani Group ऑफ कंपनीज में काम करते हैं, एम्प्लॉयड हैं, आज उन पर अनएम्प्लॉयमेंट की तलवार लटक रही है। एफडीआई की बात करें तो जो फॉरेन कंपनीज इंडिया में भाग भाग कर इन्वेस्ट कर रही थी, अचानक से वो सारी इन्वेस्टमेंट में एक बार रोक सी लग गई है। और ये सब किस लिए? क्योंकि किसी फॉरेन फर्म के अनप्रूवन एलिगेशंस पर हमारे देश में सोशल मीडिया ट्रायल शुरू हो गया है और वो सारा ट्रायल हमारे देश के लिबरल्स कर रहे हैं। और यही सोशल मीडिया ट्रायल कहीं इन टैलेंटेड लोगों ने hindenburg फर्म का किया होता या Nathan Anderson का किया होता तो आज भारत में मार्केट्स की स्थिति ये ना होती, आज इन्वेस्टर्स ऐसे भाग ना रहे होते। हम एक बार फिर कहना चाहेंगे कि हम यहां पर किसी उद्योगपति को क्लीन चिट देने नहीं आए हैं। जो भी एलिगेशंस लगे हैं उस पर हमारी जांच एजेंसियां काम करेंगी। अगर उसमें कुछ गड़बड़ नजर आती है तो हमारे देश की कानून व्यवस्था के हिसाब से बनती सजा भी मिलनी चाहिए। लेकिन अगर हम अपने ही देश के इन्वेस्टर्स और उद्योगपतियों पर सोशल मीडिया ट्रायल चलाते रहेंगे और दूसरे देशों में बैठे फाइनेंशियल मैनिपुलेटर्स को फायदा पहुंचाते रहेंगे, तो बताइए हमारा देश कैसे आगे बढ़ेगा? हमारे देश में कौन इन्वेस्ट करेगा? पर हमारे देश की लिबरल लॉबी को यह बात कहां समझ आएगी? उन्हें तो सुकून ही तब मिलता है जब देश का कोई नुकसान हो जाए, देश को कोई घाटा पड़ जाए। लेकिन चलिए Nathan Anderson और hindenburg के मुद्दे पर वापस आते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि इस कंपनी के रियल मोटिव्स क्या हैं। क्या इन्होंने ये जो फाइनेंशियल अटैक एक Indian entity पे किया है, क्या ये सिर्फ प्रॉफिट मोटिव से प्रेरित है? क्या सिर्फ कुछ चंद पैसों के लिए इन्होंने ये काम किया है, या फिर ये किसी बहुत बड़ी साजिश का एक हिस्सा है? तो बात शुरू होती है जब दुनिया की सबसे बड़ी फाइनेंशियल संस्था आईएमएफ के मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टालिना जॉर्जीवा ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक ऐसी बात कही जिसे सारी दुनिया में सनसनी मच गई। उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि India is the only bright spot in the dark horizon. उनका कहने का मतलब था कि दुनिया में आज अगर निवेश के लिए कोई सबसे अच्छी जगह है तो वो भारत है। और यह बात पूरी दुनिया के इन्वेस्टर्स सुन रहे थे। और उसके बाद जो हुआ वो सोच से भी परे था।
हमारे देश में सेंसेक्स ऊपर जाने लगा, निफ्टी ऊपर जाने लगा, हमारे देश में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट धड़ाधड़ आने लगी, बड़ी बड़ी कंपनीज ने हमारे देश में इन्वेस्ट करने के लिए कमिट करना शुरू कर दिया। इससे पहले भी जुलाई 2022 में इसी आईएमएफ ने भारत की ग्रोथ की एक बड़ी प्रेडिक्शन की थी। उन्होंने कहा था कि भारत इस साल 7.4 परसेंट से ग्रो करेगा। इसी समय चाइना की ग्रोथ 8 परसेंट से गिरकर लगभग ढाई परसेंट पे जा चुकी थी। इसी समय यूएस की ग्रोथ 7 परसेंट से गिरकर लेस देन 3 परसेंट हो चुकी थी। तो ऐसे समय में आईएमएफ की एमडी क्रिस्टीना जॉर्जिवा ने जब इतना बड़ा बयान दिया तो इन्वेस्टर्स भारत की तरफ अट्रैक्ट होने लगे। रातों रात एफडीआई इनफ्लो बढ़ने लगे, रातों रात भारत में बड़े लेवल पर इन्वेस्टमेंट्स होनी शुरू हो गई। और आपने इस तरह की खबरें न्यूज में भी पढ़ी सुनी होंगी कि किस तरह से एप्पल जैसी कंपनीज 25 परसेंट तक अपनी प्रोडक्शन इंडिया में लाने के लिए तैयार हो गई। सैमसंग जैसी कंपनीज ने किस तरह से दुनिया के सबसे बड़े मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स को इंडिया में शुरू कर दिया। और ये सब कैसे हो रहा था? जब भारत को हर एक इकोनॉमिक फोरम पर, चाहे वो डेवोस हो चाहे वो आईएमएफ हो, उसे एक ब्राइट स्पॉट की संज्ञा दी जा रही थी, उसे एक ब्राइट स्पॉट कहकर बुलाया जा रहा था, तो दुनिया भर के इन्वेस्टर्स ने ये ठान ली थी कि अब हमारी नेक्स्ट डेस्टिनेशन जो है इन्वेस्टमेंट की, वो इंडिया ही होगा, वो भारत ही होगा। तो ऐसे समय में जब भारत एक इन्वेस्टर्स डेस्टिनेशन बनता जा रहा था, भारत के उद्योगपति बड़ी तेजी से दुनिया भर के उद्योगपतियों को पीछे छोड़ते हुए टॉप रैंक्स में शामिल हो रहे थे, तो ऐसे समय में इंडिया की ग्रोथ स्टोरी को रोकने का सिर्फ एक ही तरीका था, और वो था भारत की किसी ऐसी इकोनॉमिक एंटिटी पर अटैक जो भारत में सबसे ज्यादा फॉरेन इन्वेस्टमेंट लेकर आ रही हो। और यही हुआ 24 जनवरी 2023 को, जब hindenburg फर्म ने Adani Group ऑफ कंपनीज पर बेहद बड़े-बड़े और संगीन आरोप लगाकर एक फाइनेंशियल अटैक कर दिया। तो अभी आप सोच रहे होंगे कि hindenburg ने Adani Group ऑफ कंपनीज पर अटैक किया, ये बात तो समझ आती है, लेकिन आप किस बेसिस पे ये बात कह रहे हैं कि ये एक बहुत बड़ी साजिश का हिस्सा है? तो इसके लिए हम आपको hindenburg के बारे में एक और जानकारी दे देते हैं। hindenburg एक ऐसी कंपनी है जहां सिर्फ पांच लोग काम करते हैं और ये क्लेम करते हैं कि ये न्यूयॉर्क सिटी में सिचुएटेड है। तो अब जरा आप ही सोचिए, न्यूयॉर्क जैसे शहर में तो एक छोटे से कैफे को भी पांच लोग रन नहीं कर सकते, तो ये इतनी बड़ी इन्वेस्टिगेटिव फर्म कैसे रन कर रहे हैं? क्या इतनी बड़ी इन्वेस्टिगेशंस विदाउट फॉरेन एजेंसीज और फॉरेन गवर्नमेंट हेल्प की जा सकती है? इसका जवाब हम आप पर छोड़ते हैं। आप ही इसे बेस्ट जज कर सकते हैं कि क्या यह attack Adani group of companies पर था या एक बहुत बड़ी साजिश के तहत भारत की इकोनॉमिक ग्रोथ पर। कहते हैं यह देखना हो कि नुकसान किसने किया है तो सिर्फ यह देख लेना चाहिए कि फायदा किसको पहुंचा है और भारत में इस मैसिव इकोनॉमिक अटैक का किन देशों को फायदा मिलने वाला है, यहीं से आप पता कर सकते हैं कि इस घटना के पीछे कौन सी ताकतें हैं, कौन से देश हैं।
लेकिन यहां हम एक और बात भी रखना चाहेंगे, किसी देश की इकोनॉमिक फाउंडेशन कितनी स्ट्रांग है, वो कितने फाइनेंशियल अटैक झेल सकती है, वो ऐसी घटनाओं के बाद ही पता चलता है। और पिछले दो दिनों में हमारी फाइनेंशियल मार्केट्स ने जिस तरह से रिकवर करना शुरू किया है, जिस तरह से मूडी और फिच जैसी क्रेडिट एजेंसीज ने स्टेटमेंट जारी करनी शुरू कर दी है, उससे यह लगता है कि बहुत जल्दी हम इस जॉल्ट से रिकवर कर जाएंगे। ऐसा लगता है कि भारत पर आज भी इन्वेस्टर्स का विश्वास बना हुआ है। तो इसी गुड नोट पर, इसी पॉजिटिव नोट पर आज की वीडियो को समाप्त करते हैं। Thank you.